उत्री पारच पिछले करीव एक हफ्ते आई तो गर्मी आतते है ते जिस करके लोकानू काफी मुश्किलात दा सामना कारना पहरे है ते तामान भी 46 डिगरी तो उपर चलाए गया है लोकावलों गर्मी तो रहात पाउंड ली वाकवाक टांग तरिक्या नाल बचन दी कोशिश किती चारी है ता स्विरात आनों भखारे अमरी सर्दी उश्यारपूर दी लुदियाना दी जलंदर दी चार ता स्विरात आड़े सामने पूरे पंजाब चला की दादा महौल है प कोई अपने पासियों गर्मी तो बचन दे लई कोशिशा करदा ना जरार है पामे निम्भू पानी होवे पामे सड़का ते लगे होर पेजल दी गाल किती जावे जलंदर अमरिसार उश्यारपूर ते लुदियाना दिया ता स्विरात उसी भेग सादे अज़िपीसी ने भ कि जिन्ने भी शर्दा लूने उन्हानों कोई भी तकलीफ ना वे आज भी कई थामा ते फिलाल छबील लगी हुई है ते हो सगदा है मौसम जड़ा है अगे आणवाले दस दिन आच होर भी ज्यादा गर्मी दिनाल वे खड़ विले फिराल लोग लसी दा सहरा ले रेने जा फिर स्वेर जा फिर शामनों निकलना मुनासि समझ रहेने पर दुपैर तो निकलन तो गुरेज किता जा रहे है चंडिगर तो हरिंदर साड़े पत्रकार सा अड़ाल जुडे हैं हरिंदर चंडिगर दा तापमान की है किन्ने डिगरी ए पहुंच चुके है अलाकि कहा जा रहे है कि पंजाब च जड़ा तापमान है वक्वा खेतरा च शाली तो अड़ताली डिगरी है चंडिगर दा की महौल है चलो फेर तो कोशिश करांगे पर चार तस्वीरा ता अनु लगातार बखावांगे अमरे सर उच्वार पूल दियाना जलंदर दियां तस्वीरा तुसी वेख रहे हो गर्मी दा क्या है तुसी वेख सदे की में जा रही है रात नु भी गर्मी परिशान कर रही है गर्म हवामादा जड़ा प्रकोप है और रात नु भी वेखड़ों मिल रहे है देन चे दसक वज़े या फिर नौक वज़े जे तुसी बार निकलो दुपैर वर गा महौल लगदा है ते गर्मी तो बचन ली साड़ी भी दरख्वा पार ना जलंदर पंजाब दे वागवा खेतरां दियां तस्वीरा तुसी बेख रहे हो हरिंदर साड़े पत्रगार सा ना जुड़े हन चंडिगर तो हरिंदर तो आड़े तो सवाल में पूछ रहाए सी चंडिगर दा किना डिग्री तापमान दस्या जा रहे है ते लोका जड़ा तापमान है और चुवाली डिग्री तो भी पार होंदा नज़र आ रहा है और वही अगर मोसम भी भागतिगाल किती जाए ते मोसम भागते हरियाना पंजाब ते ही माचल बीच भी रेड अलर्ट जारी करता है ते साड़े नाल कुछ लोग भी है ओनना तो जानते ह कि गर्मी नाल किस तरह दाव नादव तेवती दो रही है मेरे नाम गुर्मी सिंग है जी मैं दड़वे पेड़े रहने वाला एथे जदो दे साड़े सांसद अपने किरन घेर जी बने है उदे बार एक वार भी है पिंडी जी नहीं नहीं आके पिंडी कि दी कोई हाल चाल कि गर्मी दे बहुत पहरी है जी ना थे पानी आ रहे है राद बर लाइट दा कट लगदा है एक काम आदमी बहुत परशान है जिनने स्वेरे उड़के कामते जाना है बच्चे ली रोटी कमानी है और आज बर सुनी बंदे स्वेरे उड़े पानी नहीं मिल्दा नानू ना बिल्कुल बिल्कुल कुछ और लोग भी साड़े नाला किस तरह देंगे प्रकोशन की लेना जी पके हास वाला ओ है निके बार बैठके टाम करती तो पैनी तेज है गिया कि पसीनों पसीनी है पाणी है निका बिजली है निकी तेक जिमें की जिमें का लिए बे वार्स जे ह पुछा लेटा काटनेंदा कोई स्वीधा ही नहीं है कि जिकार देबी चिके स्कूलर या के फैंदी को स्वीधा भी है गी आता ओवी जिड़े है गया ना काफी हो गया इस टेम क्योंकि स्टेम सानु बार बैठके रात कटनी अरिंदर लोका दो पुछो गर्मी तो बचा ल चाओ देबी घी की तरीका हो साथा जैसे पहला तो जितना साइंस दी के सूलत है इपके या कुलर अपने कार्चला के बैठो जैसाटे लाइटी नहीं है इंवर्टर है नहीं है जाए जैसे कि गर्मी से बचने के लिए सभी को एक तो साथ में पानी लेकर सभी को चलना चाह काल लेकर का जा सकता है लेकिन कर दोब सब्सक्राइब जैसे कि हम लोग ऑफिस आते हैं लेकिन उस समय गर्मी से यानिक और कोई प्रोलम नो इसकर पाने की बोटन जरूरू लेकर से भी चले और खरों में अपना छोड़े-छोड़े बच्चे हैं तो लाइट का ज्यादा कर रहे हैं तो गर्मी को होती होती है तापमान बहुत जादा बढ़ते जा रहा है गर्मी भी बढ़ती जा रही है लेकिन समस्थे आई है कि गाउं में ज्यादा परिशानी रहती है लाइट का कट लगे होने के कारण लेकिन यहां पर चंदीगर समार्ट सीटी है यहां पर इतने लेकिन पानी की सुभधाओं के लिए लेकिन दस दिन का वक्त दिया है अगर दस दिन बाद नहीं होता है तो हम लोग सड़क पर बैठ के पूरी सड़क जाम कर देंगे और जब तक उपर से मेडम किरन खेर जी या कोई प्रसाशन का अधिकारी नहीं आएगा जब तक उस प्र बिजली तो ना दे दिन राद की में काट रहें ने और भी लोग मौजूद ने सारे तो रेक्ष्ट लेंड दी कोशिच करें हूं हाँ बिलकुल बिलकुल अमर बिलकुल जिस प्रकार एक गर्मी ने बिजली ने किस तरह दा को एक पैंड़े चर स्रीमान नरेंदर मोधी प् किया कोई भी उन किते तक सकाथ कर ये कोई ना सुनवाई हो रही है ना कोई कारना बात पानी नी मिल रहा है लाइट नी बार गड़्या जांट पड़ाई कर लूगा वंदा जो गर्मीज ना बैठ हुंदा ना अंदर पक्कियां चाल रहे हैं परेसान आने बार गड़्यां हुआ हुआ है